पुर्टी मेरे घर के दरी वेटियां, बेने हैं, माँ हैं, इसे किसी को लगता हो कि ऐसे अर्गत थी है, तो मैं खेड़े। ये माफी भरे शब्द बीजेपी के दिगजनेता मनेश ग्रोवर के हैं, जो पिछले कुछ दिनों से कई गंभिर सवालों के गहरे में थे। इन निता जी पर महिलाओं को अश्टेर इशारे करने का आरोप लगा था, जिसे लेका लगातर कई जगहों पर प्रदशन किये जा रहे थे, विरूत किया जा रहा था, और महिलाओं का घुस्सा साथ में आसमान पर था, हांसी में अपने मान सम्मान के लिए प्रदशन पर बै वहीं बादली हलके के विदायक डॉक्टर कुल्दीव वत्स ने भी मनिश ग्रोवर को सवालों के कट घरे में खड़ा कर काई आरोप लगाए थे, कहा था कि मनिश ग्रोवर को किसानों के बीच आकर अपने इस्तिति स्पष्ट करनी चाहिए, इसके साथ ही उन्होंने 2016 के ज प्रते हैं जो हमारे किसान है, मान बेटिया है, वो आप मान करके ऐसी अड़कत करके बड़ा बन जाएगा आप लिगाए आप लिगासिन काल देए और आप परते एक वक्ति हैं इस अर्याना का इस बात को सेंग भी करेगा थे वो किसान है थे निश भी मैंन है जय को इसके यह अर्याना की इजद की बात है। और खिसानों की जाए आप बात कर रहे हैं। खिसानों की अपना च्रीक है। चांतों के ले डंज से अफ्राम दोन करता है। और इसमें भी। मैं आपको इस बात आपको चैनल के मारें उसे कहना चाहता हूं। तोड़ा खोने ओर यह हैं। जिसके बाद इस मुद्दे ने तूल पकड़ा। यह आवाज शायद बीजेपी के आला कमान तक पहुंची। और इसका असर देखने को मिला। जब भाजपा के पूर्व सहकारिता राज्य मंत्री मनिश ग्रोवर ने इस मामले में माफी मांगने का वीडियो जारी किया कहा कि वो एक ऐसी पार्टी के कारे करता है जो राष्ट की सेवा के लिए काम कर रही है अगर फिर भी किसी को लगता है कि उन्होंने ऐसा किया है तो उन्हें खेद है दस ताइं दिन शेडिवा जिला इसार कारिश्मिती की बैठर खतम होने के बाद हम भाहर लिखले उस गाड़ी में मेरे साथी गिधाय की जो घाड़ा जी मेरा पीएसो और डेट हम गाड़ी से बाहर निकले गाड़ी से बाहर निकलते ही बाहर शोर मच रहा था मुदाबाद के नारे लग रहे थे मुटाबाद के नारे लगने के बाद हम इसहार के अंदर दो जगा पर चाहे पी, चाहे बीने के दुरान हमें पता लगा कि ऐसे ऐसे हशीर हर्पते हमारे आपकी गाड़ी में किया गया है मैं हाती जिता पार्टी का एक कारे करता हूँ, जिसका राष्ट से प्यार और प्रेम रहता है, जनता की सेवा करना हमारा तर्पर कहता है मंत्र जी ने घुमा फिरा के ही सही पर माफी तो मांग ली लेकिन इस मौके पर भी वो पार्टी के गुडगान का गाना नहीं भूले उन्होंने पार्टी के कारें का बखान करते हुए अपने इस माफी नामे को जारी किया पर एक राज्य मंत्री रहे चुके नेता पर यूँ सवाल उठना और इस पर बीजेपी के सारे कुनबे की खामोशी बीजेपी के महिला सम्मान और सुरक्षा के उन तमाम दावों पर पानी फेरने का काम कर रही है जिसके लिए नेता बड़े गर्व से इस पार्टी का बखान करते फिरते हैं सत्य खबर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट